हाय फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको ये तीन कमांड बताया था, line, construction line, polyline. ठीक है, तो आज मैं आगे commands बताने जा रहा हूँ आपको। दोस्तों अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो Plz like, subscribe करना और शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियो को शेयर करें। तो ये ऊपर के कमांड मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। ये तीन तो मैं बता चुका हूँ, ये ऊपर के commands आपको मैं बता देता हूँ फिर से दोबारा। टूल बार का शॉर्टकट है TO, ठीक है। अगर आपके AutoCAD में टूल बार सेट नहीं है तो आप TO type करके यहाँ पे इंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद कस्टमाइजेशन इन ऑल फाइल्स में जाएंगे, यहाँ पे toolbars है, ठीक है, उस पर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद न्यू टूल बार का ऑप्शन आएगा, उसके बाद आप ओके कर देंगे तो आपका टूल बार आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दूसरा कमांड है limits. Limits कमांड में भी मैंने बताया था कि पेज का साइज सेट करने के लिए हम लोग limits कमांड या limmax कमांड यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे मैं एक करके limmax, ठीक है, यहाँ पे enter new value for limmax. अभी जो हम लोगों ने फिगर्स ड्रॉ किए, 2D figures draw किए, वो उसका साइज़ 200, 200 पे वो ड्रॉ किया गया था, ठीक है। तो ये limmax और limits का मतलब होता है कि हमें पेज का साइज़ सेलेक्ट कर लेना होता है। ucsicon का मैंने एक ही ऑप्शन बताया था कि आपको ये आइकन जो है ये इधर फिक्स करने के लिए सिर्फ एक ऑप्शन बताया था उसमें का। तो ucsicon के बहुत सारे, ucsicon के अंदर बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। जैसे आप कमांड देंगे ucsicon, ठीक है, तो इसका मैं बता देता हूँ क्या क्या यूज़ है। ucsicon के बाद इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद ये देखिए इतने सारे ऑप्शन इसके अंदर हैं, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे देख रहे हैं इतने सारे ऑप्शन है, properties, no origin, origin, all, off, on, ठीक है। यही ऑप्शन अगर आप राइट क्लिक करेंगे, जितने भी कमांड आप टाइप करेंगे, इंटर करने के बाद आप राइट क्लिक करेंगे, उसके अंदर कितने ऑप्शन है वो शो करेगा। यहाँ पे देखिए ऑन है, ऑफ है, ऑल, ओरिजिन और नो ओरिजिन, प्रॉपर्टीज़। देखिए अभी तो ऑन है। उसके बाद अगर मुझे ये आइकन को ऑफ करना है तो हम ऑफ कर सकते हैं, ऑफ कर देंगे। ये देखिए ऑफ हो गया, यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर repeat ucsicon right click करके करेंगे, रिपीट ucsicon, उसके बाद फिर राइट क्लिक। अब हमें शो करना है इसको तो हम ऑन कर देंगे, ये देखिए शो हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर राइट क्लिक करके रिपीट ucsicon, फिर राइट क्लिक करना है। उसके बाद हमें ऑल जो है यहाँ पे बहुत सारे अगर पोर्ट्स दिए हुए हों तो उसके लिए यूज़ होता है, वो भी मैं करके अभी बताता हूँ। नो ऑरिजिन का मतलब हो गया कि ये यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। आप अगर कोई भी फिगर बनाते हैं यहाँ पे फिक्स ही रहेगा, कोई भी फिगर बनाते हैं जूम इन जूम आउट करेंगे तो ये यहीं पे फिक्स रहेगा, ना कि आपके फिगर के पीछे पीछे, मतलब फिगर के आसपास नहीं रहेगा, ठीक है। अगर आप ओरिजिन कर देंगे, अभी तो फ़िलहाल नो ओरिजिन है, और अगर आप ओरिजिन कर देंगे तो ये देखिए यहाँ पे आ गया, ठीक है। आप फिगर बनाएंगे वहाँ पे ये आ जाएगा, तो इसलिए हम नो ओरिजिन कर देते हैं। राइट क्लिक करके ucsicon right click, उसके बाद हम इसे नो ओरिजिन ही रखते हैं ताकि ये यहाँ पे फिक्स रहे। और उसके बाद फिर एक और ऑप्शन है प्रॉपर्टीज़। प्रॉपर्टीज़ में जाके हम इसका साइज़ बड़ा कर सकते हैं इस आइकन का, उसके बाद विड्थ ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से मतलब कलर चेंज कर सकते हैं, ये सब थोड़े ये सब चीज़ हम कर सकते हैं। जैसे ये देखिए मैंने ओके कर दिया तो ये कलर चेंज हो गया। उसके बाद जैसे आप इस स्क्रीन का कई पोर्ट्स चाह रहे हैं, तो स्क्रीन में कई पोर्ट्स चाह रहे हैं, जैसे हमने यहाँ व्यू में जाएंगे, व्यू के बाद हम यहाँ पे व्यू पोर्ट्स में जाएंगे, यहाँ पे 1 व्यू पोर्ट, 2 3 व्यू पोर्ट्स, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन है। जैसे हमें 2 व्यू पोर्ट्स चाहिए तो मैं इस पर ओके करूँगा। ओके करने के क्लिक करने के बाद enter a configuration option horizontal चाहिए या वर्टिकल चाहिए, वर्टिकल में चाहिए आपको। आप राइट क्लिक करेंगे तो वहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का ऑप्शन आएगा, तो मुझे वर्टिकल चाहिए, वर्टिकल चाहिए तो ये देखिए ये 2 व्यू पोर्ट्स हो गए, ठीक है। इस पर भी आप फिगर ड्रॉ कर सकते हैं, इस पर भी फिगर आप ड्रॉ कर सकते हैं। आपको जितने भी व्यू पोर्ट्स चाहिए आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप अगर व्यू पोर्ट्स हटा दिए हैं तो ucsicon में एक और ऑप्शन था ऑल का, तो वो मैं बता देता हूँ। ucsicon मैंने सेलेक्ट कर लिया, राइट क्लिक ऑल, मतलब आपने एक व्यू पोर्ट्स में से ये आइकन हटा दिया, ऑल कर देंगे, मतलब सब में से हटा दिया, अगर आप ऑल कर देंगे तो सब में फिर दोबारा ये आइकन आ जाएगा। तो ये व्यू में जाके व्यू पोर्ट्स में जाएंगे आप, व्यू पोर्ट्स में जितने पोर्ट्स चाहिए आप यहाँ से ले सकते हैं। तो फिलहाल हमें अभी हम एक पोर्ट पे ही वर्क कर रहे हैं तो हमें एक ही चाहिए, ठीक है। क्लिक कर देंगे तो ये एक पोर्ट आ जाएगा। तो ये ucsicon के अंदर इतने सारे function थे, ये भी मैंने आपको बता दिया। ये है कोऑर्डिनेट मेथड F10, जिसे हम पोलर ऑन ऑफ कहते हैं, ठीक है। F10 आप प्रेस करेंगे तो पोलर ऑन ऑफ होगा। ये देखिए यहाँ पे 11 वर्जन जो है, यहाँ पे 11 वर्जन में ये कमांड जो है grid, ortho, polar, function keys जो है यहाँ पे शो करते हैं, लेकिन 16 वर्जन में आपको ये शो नहीं होगा। आपको सिंबल से पहचान करना होगा या फिर आपको function keys को याद करना होगा। आप किसी भी वर्जन पे अगर काम कर रहे हैं तो आप function keys से वर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो पोलर के अंदर क्या होता है, आप एंगल सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, मतलब एंगल रेफरेंस मिलता है। जैसे मैं 45 ले लूँगा, ठीक है, मैंने लाइन ड्रॉ किया यहाँ पे, ठीक है, तो ये देखिए 315 यहाँ पे शो कर रहा है, आप देख रहे होंगे पोलर, उसके सामने वहाँ पे 315 शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ जाएंगे तो आप 0 डिग्री। तो पोलर क्या मतलब है, कोऑर्डिनेट मेथड में आप कोऑर्डिनेट मेथड से आप कोई चीज़ ड्रॉ करेंगे तो वहाँ पे आपको एंगल रेफरेंस मिलेगा, मतलब आपको एंगल शो करेगा कि यहाँ पे कितना एंगल है, यहाँ पे कितना एंगल है। यहाँ से आप पोलर पर राइट क्लिक करके आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे एंगल चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये आपका कमांड आता है, मैंने 3 कमांड पिछले वीडियो में आपको बता दिया है। उसके बाद SP line, SP line जो यूज़ किया जाता है वेव टाइप लेंथ के लिए यूज़ किया जाता है SP line. जैसे इसका शॉर्टकट है SPL, SP line का SPL, ठीक है, स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट, और ये जो है यूज़ किया जाता है वेव टाइप लेंथ के लिए, ठीक है। देखिए वेव टाइप लेंथ ये ड्रॉ हो रही है, ठीक है, क्लिक करते जाएंगे, उसके बाद एंटर, ये मैंने एंटर कर दिया, ये देखिए वेव टाइप लेंथ है। तो SPL का हम लोग यूज़ क्या करते हैं, वेव टाइप लेंथ में वेव टाइप लेंथ ड्रॉ करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाता है सर्किल। सर्किल के अंदर 3 ऑप्शन होते हैं, ठीक है। सर्किल का शॉर्टकट है C, C type कर देंगे, उसके बाद एंटर। एंटर करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं 3P 2P TTR tan tan, ठीक है, 3 ऑप्शन आ रहा, 3P 2P TTR, ठीक है। उसके बाद राइट क्लिक करने पर भी यही ऑप्शन आएगा। जैसे मैं 3P select करता हूँ, आपको 3P का क्या मतलब होता है, 3P मैंने सेलेक्ट किया, ठीक है, इसे जूम कर लेता हूँ, ठीक, मैंने 3P select किया। 3P का मतलब होता है 3 पॉइंट पे आपको सर्किल ड्रॉ करना होता है जिसका डायमीटर या रेडियस नहीं दिया गया होता है, ठीक है। जैसे ये 3 पॉइंट हैं इसके, 1 2 और 3, तो ये 3P का मतलब यही होता है कि आपको डायमीटर या रेडियस ना दिया हो तो आप 3 पॉइंट पे अगर आपको सर्किल ड्रा करना है तो इस तरह से आप ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपको ये जैसे मिड पॉइंट, सेंटर पॉइंट ये शो ना कर रहा तो आप ओस्नैप में जाके सेटिंग में जाके ये सब ऑन कर सकते हैं। ये देखिए अभी तो फ़िलहाल सब ऑन है, अगर ऑन ना हो तो ओस्नैप पे राइट क्लिक करके सेटिंग में जाके आप ये सब function ऑन कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल सब ऑन है। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है, राइट क्लिक करके मैं रिसेंट इनपुट में जाऊंगा, यहाँ से मतलब जो कमांड लिया था वो दोबारा चूज़ कर सकता हूँ। सर्किल में बता रहा था, तो सर्किल में अभी 3P बताया कि डायमीटर या रेडियस ना दिया हो तो तीन पॉइंट पर अगर आपको सर्किल ड्रॉ करना है तो आप कर सकते हैं। उसके बाद राइट क्लिक करेंगे तो 2P क्या होता है, जैसे 2P मैं आपको बताता हूँ। जैसे 2P ये लाइन है, दो पॉइंट पे अगर हमें सर्किल ड्रॉ करना है, रेडियस और डायमीटर ना दिया हो तो हम 2P का यूज़ करते हैं। जैसे ये एंड पॉइंट है इसका, यहाँ पे एंड पॉइंट है, ठीक है, इस पर क्लिक कर दिया, ये मेरा सर्किल ड्रॉ हो गया। उसके बाद TTR, तीसरा ऑप्शन TTR है, ठीक है, रिपीट सर्किल, राइट क्लिक करेंगे TTR, ठीक है। TTR जो है, जैसे इसका टेंजेंट यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे भी टेंजेंट शो करेगा, ठीक। तो यहाँ पे मुझे सर्किल ड्रॉ करना है, तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, टेंजेंट दिया है, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे इस सर्किल पे, दोनों सर्किल पे ड्रॉ क्लिक कर दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है स्पेसिफाई रेडियस ऑफ सर्किल, ठीक है, रेडियस कितना लेना है, जैसे मैंने 100 रेडियस डाल दिया, उसके बाद इंटर कर दिया, तो ये मेरा TTR ये देखिए ड्रॉ हो गया, TTR के थ्रू सर्किल ड्रॉ हो गया, ठीक है। तो सर्किल के अंदर तीन ऑप्शन होते हैं, वो भी मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आपका आता है rectangle, ठीक है, ये rectangle है, तो rectangle का शॉर्टकट REC है, ठीक है, ये REC मैंने यहाँ पे टाइप किया, उसके बाद एंटर, REC enter type करने के बाद यहाँ पे देखिए chamfer, elevation, fillet, thickness, width, ये इतने सारे ऑप्शन आ रहे हैं। यही ऑप्शन राइट क्लिक करने पे भी आएंगे, राइट क्लिक करने पर भी आएंगे। तो जैसे मैंने rectangle लिया, चैम्फर का मतलब होता है कि जैसे ये कोई rectangle है उसका कॉर्नर मुझे कट करना है, ठीक है, तो हम कट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे चैम्फर सेलेक्ट किया, चैम्फर सेलेक्ट किया तो यहाँ पे specify chamfer distance for rectangle, first chamfer distance यहाँ पूछ रहा, तो मैं यहाँ पे 5 डाल देता हूँ, इंटर। उसके बाद सेकंड चैम्फर डिस्टेंस पूछ रहा, मैं 5, उसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करके ये इस तरह से मूव करके ये ड्रॉ कर लूँगा। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो है इसे चैम्फर बोलते हैं। ये मैंने चैम्फर हो गया, इसकी डिस्टेंस 5 है। आप इससे ज़्यादा आप जो डिस्टेंस देना चाहें यहाँ पे आप दे सकते हैं। ठीक है, ये फर्स्ट चैम्फर डिस्टेंस था और ये सेकंड चैम्फर डिस्टेंस भी मैंने 5 ही लिया था। ठीक है, उसके बाद फिर मैं रिपीट कमांड करता हूँ, राइट क्लिक करके रिपीट rectangle. उसके अंदर एक ऑप्शन एलिवेशन है। एलिवेशन का यूज़ जो है हम लोग प्लान्स में करते हैं, कोई प्लान बना रहे हैं तो उसमें यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे उसका यूज़ नहीं है। उसके बाद फिलेट, फिलेट जो है, फिलेट क्या होता है, यहाँ से भी आप ले सकते हैं, चैम्फर और फिलेट यहाँ पे दिया हुआ है। ये देखिए ये फिलेट है, ठीक है, ये चैम्फर है, यहाँ से भी आप ले सकते हैं। और तो मैं चैम्फर में क्या होता है, चैम्फर में ये लाइन क्रॉस लाइन यहाँ पे, मतलब अगर मुझे यहाँ से अगर काटना है इस तरह से तो हम कर सकते हैं। अगर दो लाइन के बीच में अगर हमें कुछ एंगल रेडियस चाहिए, जैसे मैं फिलेट ले बताता हूँ, फिलेट राइट क्लिक करके मैंने फिलेट लिया, ठीक है, वहाँ पे मुझे दोनों लाइन को मुझे वहाँ पे थोड़ा गोल करना है, जैसे यहाँ पे मुझे थोड़ा गोल करना है ये लाइन और ये लाइन के बीच में, तो यहाँ पे मैं रेडियस ले लेता हूँ, मैंने 10 रेडियस ले लिया, इंटर, ठीक है। तो ये देखिए 10 रेडियस लिया, ये देखिए इस तरह का ये सर्किल यहाँ पे घूमा हुआ, मतलब लाइन जो है फिलेट लेने पे ये लाइन इस तरह से घूम के मिल जाएगी, ठीक है। और चैम्फर में ये कट आ जाता है, ठीक है, इसके भी डिस्टेंस आप दे सकते हैं। और फिलेट में ये जूम करने पे मैंने बहुत 10 डिस्टेंस जो है छोटी है, अगर और ज़्यादा लेता तो आपको ज़्यादा पता चलता। तो ये मैंने तो चैम्फर और फिलेट आप समझ गए होंगे। और एलिवेशन प्लान्स में यूज़ हो, प्लान्स ड्रॉ करते हैं तो उसमें यूज़ होता है।
ठीक है, ये थोड़ा तो मुझे एक यहाँ पे Z zoom command का यूज़ कर लेते हैं, A4 all. ठीक है, उसके बाद रिपीट, ये रिसेंट इनपुट में मैं rectangle बता रहा था आपको। उसके बाद एक चैम्फर बता दिया आपको, फिलेट बता दिया, थिकनेस। थिकनेस क्या चीज़ होती है, आप कुछ मोटाई डालना चाह रहे हैं, ठीक है, विड्थ भी, ठीक है, जैसे आप थिकनेस ले रहे हैं, जैसे मैंने 5 थिकनेस लिया, ठीक है, तो ये मुझे शो नहीं होगा, लेकिन थिकनेस कमांड जो है सक्सेस, यहाँ पे थिकनेस हमें शो नहीं होगा, लेकिन हम थिकनेस ले सकते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर मैं rectangle में जाता हूँ, उसके बाद चैम्फर एलिवेशन, थिकनेस हमें शो नहीं करेगा, शो नहीं होता है विंडो पे। और ये विड्थ हम लोग ले सकते हैं, specify line width for rectangle, जैसे मैंने 5 ले लिया। ठीक है, तो अब rectangle अगर मैं ड्रॉ करूँगा तो थोड़ा मोटा ड्रॉ होगा। ठीक है, ये 5 थोड़ा कम हो गया, मैं थोड़ा और ज़्यादा डिस्टेंस ले लेता हूँ। जैसे विड्थ लिया मैंने 20 ले लिया। ठीक है, अब ड्रॉ करता हूँ तो आपको बड़ा शौक होगा। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं rectangle की मोटाई हम लोग इस तरह से बढ़ा सकते हैं। ठीक है, अगर फिर हमें वैसे ही सर मोटाई अगर नॉर्मल करनी है जैसा स्टैंडर्ड होता है, तो हम रिपीट rectangle में जाएंगे, विड्थ को यहाँ पे हम लोग 0 कर देंगे। ठीक है, specify line width of rectangle 0। ठीक है, अब हम लोग ड्रॉ करेंगे तो जैसे पहले ड्रॉ होता था वैसे ही अब ड्रॉ होगा।
थिकनेस आपका शो नहीं होगा लेकिन वो ले लेगा। ठीक है, उसके बाद जैसे हम कोई rectangle कमांड लेता हूँ मैं, अगर हम राइट क्लिक करेंगे तो हमें chamfer, elevation, fillet, thickness, width show करेगा। ठीक है, ये देखिए ये तीन ऑप्शन आया। rectangle कमांड लेने के बाद ये 2, 2, 5 ऑप्शंस आ रहे हैं। ठीक है, अगर हम राइट क्लिक करके, राइट क्लिक ना करें और सर्किल अगर ड्रॉ करेंगे, डायरेक्ट rectangle ड्रॉ करेंगे, क्लिक करके मूव करेंगे तो यहाँ पे एरिया, डायमेंशंस और रोटेशन का ऑप्शन आता है। जैसे फिर से मैं बता देता हूँ इसको, ये मैंने रिपीट rectangle किया, राइट क्लिक करने के बाद चैम्फर, एलिवेशन ये ऑप्शन आएंगे। अगर आप rectangle ड्रॉ करेंगे, ठीक है, जैसे आप ये rectangle ड्रॉ कर रहे हैं, उसके बाद आप राइट क्लिक करेंगे तो इसका आप एरिया, डायमेंशन, लंबाई और चौड़ाई आएगी इसके अंदर, डायमेंशन के अंदर, और रोटेशन बता देता हूँ। ये तो मैं डायमेंशन और एरिया आप जानते हैं, रोटेशन मतलब आप रोटेट, इस आपको क्लिक नहीं करना है, यहाँ पे एक बार क्लिक करेंगे उसके बाद कर्सर मूव करेंगे खुद, उसके बाद राइट क्लिक करना है, लेफ्ट क्लिक नहीं, राइट क्लिक। उसके बाद रोटेशन में जाएंगे आप, तो यहाँ पे आप एंगल डाल के rectangle को 45 पे मैंने, ये देखिए ये 45 एंगल पे रोटेट हो गया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो Plz like और सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.